एकदम गुब्बारे जैसी कचौरी आज हम बनाएंगे, हलवाई स्टाइल की क्रिस्पी करारी हरी Matar ki Kachori. अंदर से इसका टेक्सचर देखिए, इसको दो तरीके से आप सर्व कर सकते हैं, ऐसे ही खा सकते हैं या फिर भंडारे वाले जो आलू की सब्ज़ी है उसके साथ भी सर्व कर सकते हैं। तो हम इस वीडियो में दोनों देखेंगे। सबसे पहले दोस्तों हम बना लेते हैं डो कचौरी का, क्योंकि इन्हें रेस्ट करने के लिए रखना है। दो कप मैंने ले लिया है ये मैदा, इसके अंदर डाल देते हैं एक टीस्पून सॉल्ट और एक टीस्पून अजवाइन डालेंगे। हाथों से इस तरीके से रब करके ऐड कर देना है, इससे फ्लेवर बाहर निकल करके आएगा। सबको थोड़ा मिला लेते हैं। उसके बाद इसके अंदर मैं ऐड कर दूंगी तीन टेबल स्पून कुकिंग ऑयल मोइन के लिए। अब हाथों से हम अच्छे से इस तरीके से मिला लेते हैं फटाफट से। मोइन रेडी हो गया है तो थोड़ा थोड़ा सा पानी डाल करके डो जो है वो रेडी कर लेंगे। लेकिन डो जो है ना वो आपको गूंदना नहीं है, सिर्फ सारे आटे को कंबाइन कर लेना है ऐसे डो के फॉर्म में। ये देखिए, बस इन्हें हमें ना गूंदना नहीं है, बस रख देना है आधे घंटे के लिए। उसके बाद हम देखेंगे। एक पैन में मैंने डाल दिया एक टेबल स्पून ये तेल और इसके अंदर हम ये हरी मटर को थोड़ा सा सौते कर लेंगे। ऐसे तेल में सौते करके आप ग्राइंड करेंगे तो ये थोड़ा सा सौंधा सौंधा सा आपको फ्लेवर इसका लगेगा। ये हाफ़ के जी मटर थी, जितना हाफ़ के जी में आया मैंने पूरा ले लिया है। ये डेढ़ कप है। बस ये देखिए ऑलमोस्ट रेडी हो चुकी हैं। अब मैं फ्लेम को ऑफ करके इनको रख देती हूँ ठंडा होने। कचौरी में डालने के लिए एक मसाला बनाएंगे तो खड़ी सौंफ, खड़ा धनिया और खड़ा ज़ीरा हम पैन में डाल करके इनको हल्का सा रोस्ट कर लेते हैं। क्वांटिटी बहुत ज़्यादा नहीं है इसलिए ये बहुत जल्दी से रोस्ट हो जाएंगी। इसी के अंदर मैं डाल देती हूँ सात से आठ खड़ी काली मिर्च और बिल्कुल स्लो फ्लेम पर हमने इनको रोस्ट कर लिया है। ऑलमोस्ट ये डन है दोस्तों। हम फ्लेम को करेंगे ऑफ और इसको कर लेते हैं ठंडा। ठंडा हो गया है तो हमने इसको डाल दिया है ये मोटर पेस्टल में, यानी कि ये जो हमारी हमाम दस्ता है, ओखली है, जो भी आप बोलते हो, उसके अंदर मुझे इसको कर लेना है मोटा मोटा क्रश। अगर ये आपके पास नहीं है तो मिक्सर जार में डालिए और पल्स मोड पर इनको ग्राइंड करिए। इस तरीके का आपको टेक्सचर वाला मिल जाएगा। वटाना हमारा ठंडा हो चुका है। अब हम इसको मिक्सर जार में डालेंगे और इसको भी पल्स मोड पर हमने ग्राइंड कर लिया है, क्योंकि हमें इनको पेस्ट फॉर्म में नहीं लाना है, हमें इनको चंकी रखना है, यानी कि दरदरा सा रखना है। अब चलिए हम अपने आगे की प्रोसेस करते हैं। सेम पैन मैंने ले लिया भैया, क्योंकि हमें इनको धुलना नहीं है सेम, क्योंकि हमें वही काम करना है यहाँ पर भी, इसलिए हमने उसके अंदर तेल डाला और हींग डाला और फाइन चॉप किया हुआ हरी मिर्च और हल्की सी अदरक डाल दिया है। और यहाँ पर मैंने डाल दिया है दो टेबल स्पून चने का आटा।
अब इसको हमें जो है ना स्लो फ्लेम पर आटे को भून लेना है, जैसे ही इसके अंदर बेसन की अच्छी सी खुशबू आएगी। आगे का स्पाइसेस हम ऐड करेंगे तो यहाँ पर डाल देते हैं धनिया पाउडर, पिंच ऑफ हल्दी पाउडर, तीखी वाले लाल मिर्च पाउडर और देखिए बेसन भून चुका है, इसलिए मैंने फ्लेम को कर दिया है ऑफ, क्योंकि बेसन भूनने के पास फिर बाद जो है ना वो बहुत जल्दी से जलना शुरू हो जाता है, इसलिए फ्लेम ऑफ करके मैंने डाल दिया है ये कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर एक टीस्पून और ये डाल देते हैं पिंच ऑफ गरम मसाला, कसूरी मेथी हाफ टी स्पून और इनको हम मिलाने से पहले डाल देंगे आमचूर पाउडर एक टीस्पून और हम सारी चीज़ों को मिला लेते हैं। और इसके बाद में हम डाल देंगे अपना ये दरदरा सा पिसा हुआ हमारा ये हरी मटर। और हरी मटर डालने के बाद में हम इसको मसाले के साथ में पहले मिला लेंगे, उसके बाद में फिर हम फ्लेम को करेंगे ऑन। ठीक है जी, तो चलिए हम इनको फटाफट से मिला लेते हैं और उसके बाद में हम फ्लेम को ऑन करके दो मिनट के लिए इसको भूनेंगे। इतनी देर आप समझ लीजिए इसको भूनना है कि ये जो हमारी मटर है ना ये काफ़ी लूज़ लग रही है, थोड़ा गीली जैसी, तो ये ड्राई हो जाए। ठीक है, टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल देंगे। नमक अभी तक हमने नहीं ऐड किया था। नमक डालने के बाद हम इसको मिला लेते हैं। धीरे धीरे आप देख सकते हैं कि हमारा जो ये ग्रीन पी का जो मिक्सचर है ये काफ़ी ड्राई हो गया है। तो अब हमने डाल दिया है ये बनाया हुआ स्पाइसेस जो कचौरी के लिए हमने स्पेशली बनाया था, वो हमने डाल दिया है। आधे से ज़्यादा डाल दिया है, थोड़ी सी क्वांटिटी मैंने बचा कर रखा है। आगे हम उसको यूज़ करेंगे, कहाँ यूज़ करेंगे हम आगे देखते हैं। तो ये देखिए ये बिल्कुल भरभरा सा हो गया है और ऑलमोस्ट ये डन है क्योंकि ये भून चुका है। तो हमने लास्ट में हरा धनिया डाला दोस्तों। इसको अब हम ठंडा होने के लिए साइड में रख देते हैं। अब आ जाते हैं हम भंडारे वाले आलू की सब्ज़ी की तरफ जो हम कचौरी के साथ में सर्व करने वाले हैं। तेल डाला मैंने, तेल गरम हो गया तो मैंने खड़ा ज़ीरा डाला, पिंच ऑफ हींग डाल दिया है और यहाँ पर है ये हमारा वही कचौरी का बचा हुआ मसाला जो मैंने बचा कर रखा था। और अब मैं डाल देती हूँ फाइन चॉप किया हुआ जिंजर, गार्लिक और ग्रीन चिल्ली। थोड़ा थोड़ा सा मैंने ये सारी चीज़ों को चॉप कर लिया है, अराउंड एक टेबल स्पून हो गया है। हल्का सा भून लेते हैं। उसके बाद मैंने इसमें डाल देना है एक टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर को हम पहले तेल में भून लेंगे, कलर बहुत ही अच्छा आ जाता है इससे। पिंच ऑफ मैंने हल्दी डाला, तीखी वाले लाल मिर्च डाला है एक टीस्पून, धनिया पाउडर डाल दिया है एक टीस्पून। अब मैं इसमें डालूंगी कसूरी मेथी हाफ टी स्पून। और इसको भी भून लेने के बाद यहाँ पर जो मेरे से एक मिस्टेक हुई दोस्तों, यहाँ पर मुझे टमाटर डालना था, मैं बस मैंने क्या किया यहाँ पर पानी डाल दिया। वो मिस्टेक मेरे से इसलिए हुई कि मेरी बहुत दिन के बाद में एक बहुत ही प्यारी सी फ्रेंड I थी मुझे मिलने, जैसे उसने बेल बजाई और मैं मारे खुशी के यहाँ टमाटर डालने की बजाय मैंने पानी डाल दिया। तो ये मिस्टेक आपने नहीं करना है। मैंने जब इस ग्रेवी को टेस्ट किया तो बहुत ज़्यादा टेस्ट में फ़र्क नहीं आया, हाँ थोड़ा तो आया, लेकिन मैंने कहा चलो ये मिस्टेक भी मैं आपके साथ में शेयर करके इस वीडियो को पोस्ट करूँगी। तो आप पहले भैया टमाटर डाल के भून लीजिएगा थोड़ा सा, उसके बाद ही पानी डालिएगा। ठीक है जी, तो इसके अंदर मैंने डाल दिया एक से डेढ़ गिलास पानी। पानी जब पकने लग गया मैंने नमक डाला और यहाँ पर मैंने तीन आलू को बॉयल करके पहले से रखा था। ये आलू को मैंने हाथों से इस तरीके से तोड़ करके डाल देना है ऐसे।
तीन आलू मैंने लिया है, आप बड़ा ले रहे हैं तो दो ले लीजिए, मेरा आलू मीडियम साइज़ का था इसलिए मैंने तीन लिया है। दो मिनट के लिए हम इसको पकाएंगे और उसके बाद में हम इसके अंदर कुछ एक दो स्पाइसेस और ऐड कर देते हैं फटाफट। शुगर डाल दिया मैंने half teaspoon, pinch of garam masala, half teaspoon हमारी कसूरी मेथी जो बची थी वो मैंने ऐड कर दिया है और एंड में हरा धनिया डाल दिया। पाँच मिनट से ये ग्रेवी पक रही है, ये ऑलमोस्ट डन है दोस्तों। तो मैं थोड़ा सा इसको टेस्ट करना चाहूँगी क्योंकि टमाटर डालने में मैंने मिस्टेक की थी। तो ठीक है, ये अच्छी बनी है। हाँ, टमाटर भून जाने से ये थोड़ा और अच्छी हो जाती, तो आप उसको भून लीजिएगा, ठीक है जी। चलिए इसका टेक्सचर देख लीजिए किस तरीके का होगा, ऐसे पतला सा, एकदम पतली सी इसकी ग्रेवी रखना है। चलिए अब हम आ जाते हैं हरी मटर की तरफ। ये ठंडी हो गई है तो इस तरीके से हमें छोटा-छोटा सा बॉल बना करके एक साइज़ का रेडी कर लेना है। बिल्कुल लेमन के साइज़ का हमने ये देखिए बॉल बना लिया है। इसी तरीके से हम सारा बना लेते हैं। तो ये रेडी हो गया है और अब हमारा डो जो है वो काफ़ी टाइम से रेस्ट कर चुका है, बहुत ही स्मूथ हो गया है ये रेस्ट होने के बाद में, क्योंकि आटा ढल चुका है। लेकिन अब हमको यहाँ पर थोड़ा सा इनको थर्टी से फोर्टी सेकेंड के लिए हल्का सा यहाँ पर ऐसे रब कर लेना है, ठीक है जी, ताकि इसका जो टेक्सचर है ना वो और परफेक्ट हो जाए। बस ये डन है दोस्तों, इससे ज़्यादा हम इनको रब नहीं करेंगे। अब हम एक साइज़ का फटाफट से बॉल बना करके रेडी कर लेते हैं। बॉल बना हुआ है हमारा हरी मटर का, तो इसका भी बॉल रेडी रहेगा, तो फटाफट से कचौरियाँ असेंबल हो जाएंगी। तो देखिए इस तरीके से आपको हाथों में लेना है और किनारे किनारे ऐसे गोल गोल सा आपको राउंड कर लेना है। बीच का जो पोर्शन है ना ये वाला, ये हमें थोड़ा सा मोटा रखना है और किनारों का पतला रखना है। बीच का इसलिए मोटा रखना है क्योंकि ये जो है ना हमारी हरी मटर का जो बॉल है ये हमें यहाँ पर फिट करना है, ठीक है जी। अब ऐसे गोल गोल सा हम राउंड करेंगे, एक्स्ट्रा जो भी आटा आएगा अगर ज़्यादा आया तो निकाल देंगे, कम आया तो उसी में हम उसको वापस से फोल्ड कर देंगे। तो ये थोड़ा सा ज़्यादा था इसलिए मैंने निकाल दिया है। अब ऐसे राउंड करेंगे और बीच से ऐसे दबाएंगे। बीच में इसलिए दबा रहे हैं दोस्तों ताकि जो हमारी मटर की जो फीलिंग है ना वो हर तरफ फैल जाए, इवन हो जाए, ठीक है जी। तो ये देखिए इस तरीके से हमने इनको दबा लिया है, ये डन है। इस तरीके से हमें सारी बना लेना है। तो सारी कचौरी रेडी हो गई है। तेल भी हमने रख दिया है गर्म होने के लिए। अब यहाँ पर तेल का बहुत ध्यान दीजिएगा दोस्तों, तेल ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए। तेल बस इतना गर्म हो कि हम इसको अंदर डालें तो ये पकना शुरू हो जाए हल्का हल्का सा, क्योंकि तेल अगर ज़्यादा गर्म रहेगा ना तो ये कचौरी ना तो फूलेंगी और ना ही ये क्रिस्पी बनेंगी, ये फ्लैट सी रहेंगी और सौगी बन जाएंगी। तो इसलिए यहाँ पर कचौरी के लिए, समोसे के लिए तेल का जो टेम्परेचर है वो बहुत ही स्लो होना चाहिए। इनको हम छेड़ेंगे नहीं, थोड़ा सा इवन कर देते हैं यहाँ से। कुछ देर के बाद में आप देखेंगे कि ये खुद फूलना देखिए शुरू हो गई है, क्योंकि ये बिल्कुल स्लो फ्लेम पर चार से पाँच मिनट से ये ऐसी ही है। थोड़ी देर में अब ये देखिए एकदम फूल गई हैं। तो अब हम क्या करेंगे, इन यहाँ पर फ्लेम जो है वो पहले से एकदम स्लो थी, ज़रा सा मैंने फ्लेम को यहाँ पर बढ़ा दिया है। और अब हम यहाँ पर एक कचौरी और जो है वो एडजस्ट कर देते हैं। फ्लेम को अगेन हम बिल्कुल स्लो करेंगे और ये कचौरियों को पलट दे रहे हैं हम, क्योंकि अब जो है ना इनको ऊपर से भी लाल होना है, ये अंदर से क्रिस्पी हो चुकी हैं क्योंकि फूल गई हैं। तो अब फ्लेम को जो है ना मीडियम टू लो फ्लेम पर हमें इनको लाल होने तक फ्राई कर लेना है। टोटल टाइमिंग जो है दोस्तों इस कचौरी को फ्राई होने में 12 से 15 मिनट लग सकते हैं। तो ये देखिए हमारी मज़ेदार सी कचौरी रेडी हो गई है। कितनी फुली फुली सी है, बिल्कुल बलून जैसी। मैं इसको कट करके भी दिखाती हूँ आपको। अंदर से ये बिल्कुल हॉलो होंगी क्योंकि जो कचौरी का जो मिक्सचर हमने डाला है ना, यानी कि हरी मटर, वो देखिए इसका टेक्सचर आपको देख करके खुद समझ में आ जाएगा। ये देखिए। तो दोस्तों वीडियो ज़रा भी हेल्पफुल लगा हो, अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा। चैनल पर अगर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके bell icon को प्रेस कर लीजिएगा। अब हम ग्रेवी को सर्व करने के लिए यहाँ पर एक कचौरी को ऐसे तोड़ करके डालेंगे। प्लेट थोड़ा सा आपको डीप लेना है, ऊपर इस तरीके से आलू की सब्ज़ी डाल देना है और उसके बाद में एक कचौरी हमने ऊपर और तोड़ करके डाल दी। तो I hope कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा दोस्तों। ट्राई करिएगा, कोई क्वेरीज हो तो कमेंट्स बॉक्स में मुझे बताइएगा।